सफर में धूप तो हुगी जो चल सको तो चलो सभी हैं भीड में तुम निकल सको तो चलो साथियों मेरे जानने चाहने वाले बड़े चिंतित रहते हैं इसलिए कि उन्हें लगता है कि साइकल से इतनी लंबी आतरा तो बड़ी मुश्किल होती होगी जी हां होती हैं मुश्किले पर मजा भी उनहीं मुश्किलों का सामना करने में है साथियों ये यातरा ईश्वर की दया से इस बार सब ठीक रहा तो सुल्तानपूर से अमर कंटक तक होने वाली है और इसकी शुरुआत सुल्तानपूर प्यागीपूर चौराहे से हो चुकी है साथियों ये वीडियो मैं ऐसे लोगों के लिए बनाता हूँ जो सामान आडियन्स से जादा बुद्धिमान होते हैं क्योंकि उन्हें टाइम पास के नाम पर कुछ भी गंध देखना पसंद नहीं होता बलकि उन्हें कुछ ऐसा देखना होता है जिससे वे कुछ सीख समझ सकें जिनका वाचिंग टाइम स्पैन आज भी एक मिनट से जादा है उन्हें शार्ट वीडियो समझ में नहीं आते तो आप यदि ऐसे विक्ति हैं तो बिना देर लगाए चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं साथियों मुझे लगता है कि लंबे रास्ते साइकिल से चलने पर ज़्यादा खुबसूरत लगते हैं तो इन खुबसूरत रास्तों पर जब प्यास लगी तो पानी पीने के लिए हम रुख गए और सोचे थोड़ा वीडियो बना ले पर शायद इनको ये बात रास्त नहीं आई खैर कोई बात नहीं हम बढ़ गए आगे और पैडल मारते मारते पहुँच गए प्रताब गड़ जहां पुल के उपर से हमने ये वाली कलाकारी की तो दोस्तों सुल्तानफुर से करी 40 किलोमेटर साइकिल राइड करने के बाद अभी फिलाल हम लोग परताब गड़ पहुच चुके हैं और जहां हमको रुखना है रात में वहाँ पर अपना बैग बैग रखके हम आ गए हैं सबसे पहले दर्शन करने बेलह देवी और इस खूबसूरत शान का मज़ा ले रहे हैं पीछे हमारे आप सूरत भगवान को देख सकते हैं जो ढ़लने जा रहे हैं और यह जिस नदी में मैंने पना पाव डाला हुआ है यह है सई नदी कर आदा इस नदी इसका इतिहास त्रेता युग कालीन है पर यह नदी मातर च्छे जनपतों से होकर गुजरती है हरदोई की भीजवान जील से सुरू होकर लखनव, उन्नाव, राइबरेली, प्रताबगर होते हुए जोनपूर में जाकर गोमती मेदी से मिल जाती है इस नदी के किनारे दो तीरतस्तल हैं, एक तो ये बेलह माई और दूसरा बलुकेश्वर माज जिसका जिक्र में आगे वीडियो में करूँगा साथियों बेलह देवी के इस मंदर के विशय में पुराणव में भी बरनित है दक्ष प्रकरण में स्री हरी भगवान विश्णु ने जब माता सती के सरीर के क्याउन तुकड़े किये तो कमर का भाग यानि बेलह यहाँ पर गिरा वनवास के लिए जाते समय स्री राम चंजी ने भी यहाँ पर बेलह माता का पूजन अर्चन किया था यह मंदिर अयोध्य से प्रियाग राज मार्ग पर प्रताप गड़ घंटा घर से पहले सई नदी के तट परिस्थित है साथियों इसके बाद इस पूरे मंदिर के एके कोने में जाकर सभी विग्रहों का मैंने दर्सन कर लिया और हमेशा की बाद मिल गए हमको नारायार सुरूप बच्चे जो इसकेटिंग कर रहे थे उनसे दोस्ती करके मैंने उनका वीडियो बना लिया बच्चों के मन में कौतुहल जागा और उन्होंने मुझसे पूछा क्या इसके बाद मुझे अमीर हो जाने का सेर्टिफिकट मिलेगा या नहीं जनता जवाब चाती है दोस्तों खेर आप मैं ऐसे काफी सारे लोगों के मन में ये प्रस्ट रहता है कि मैं भोजन कहा करता हूं तो यह निर्भर करता है परिस्थिती पर आज तो भया भोजन स्वयम बना करके करना पड़ेगा जमर दस चावल बन चुका है सबजी की तैयारी हो रही है रजनीश जी अपना आज इसमें कारी गरी दिखाएंगे और आटा सामा जा चुका है अभी से में रोटी बनाऊंगा जो भी बन पाईगी सही गलत और इसके अगर यह वीडियो आप तक देखो तो इसका मतलब यह वीडियो आपको पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर दें और अपना विचार कमेंट बाक्स में जरूर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें जूड़ जाएं जिससे हमारे आने वाले वीडियो की जनकारी आप सब कुछ सबसे पहले मिल सके जैसरी राम